दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों, हमारे चैनल पर आपकी उत्तराखंड जी के सीरीज चलाई जा रही है, जिसका कि ये आज सातवां पार्ट है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम उत्तराखंड जीके से संबंधित इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, बने रहिए वीडियो के अंत तक। तो शुरू करते हैं। आपका आज का पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। आपका आज का पहला क्वेश्चन है, स्वामी विवेकानंद से संबंधित प्रसिद्ध मायावती आश्रम किस जिले में स्थित है? तो जो आपका ये मायावती आश्रम स्थित है वो स्थित है आपका ऑप्शन नंबर ए नैनीताल में। नैनीताल इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। गंगोत्री व यमुनोत्री मंदिरों का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? तो आपका गंगोत्री व यमुनोत्री मंदिरों का प्रवेश द्वार कहा जाता है, वो कहा जाता है आपका मसूरी को। नेक्स्ट है, उत्तर का वाराणसी किस जिल, किस जनपद में, उत्तर का वाराणसी किस जनपद का उपनाम है? तो ये है आपका ऑप्शन नंबर ए बागेश्वर का उपनाम है आपका उत्तर का वाराणसी। नेक्स्ट है, सागरताल मेला किस जनपद में लगता है? तो आपका जो सागरताल मेला है वो लगता है आपका देहरादून में। फिर है अनसुईया मेला लगता है, तो जो आपका अनसुईया मेला लगता है वो लगता है गोपेश्वर में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, एकेश्वर मेला किस जनपद में लगता है? तो जो आपका एकेश्वर मेला है वो लगता है आपका पौड़ी में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, खरसाली मेला किस जिले में लगता है? तो जो खरसाली मेला लगता है वो लगता है आपका उत्तरकाशी में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, नाग पंचमी मेला किस जनपद में लगता है? तो जो आपका नाग पंचमी मेला लगता है वो लगता है आपका पिथौरागढ़ में। फिर आपका उत्तराखंड में गिजड़ी है, तो गिजड़ी आपका या इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका खाद्य व्यंजन। सॉरी दोस्तों, ये गिजड़ी नहीं होगा, ये होगा आपका खिचड़ी। ठीक है, खाद्य व्यंजन खिचड़ी। फिर आगे बढ़ते हैं, उत्तराखंड में गुलाब जामुन के आकार का बना मीठा व्यंजन है, तो ये है आपका ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा गुलगुला। अरसा इसका राइट आंसर बिल्कुल नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं, अरबी के पत्ते व बेसन से मिलकर बना भोज्य व्यंजन है, तो ये है आपका ऑप्शन नंबर सी पतयूड़। ओके, आगे बढ़ते हैं, उत्तराखंड में प्रसिद्ध खाद्य व्यंजन बाड़ी है, तो जो आपका बाड़ी है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए आटे का बना मीठा हलवा। आगे बढ़ते हैं, जौनसार का प्रथम समाज सेवी कौन है? तो जो आपका जौनसार का प्रथम समाज सेवी है वो है आपके केदार सिंह। ठीक है, Kedar Singh option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हुलका देवी किस जनजाति की प्रमुख देवी है? तो जो आपका हुलका देवी है वो है आपकी ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर हो जाएगा बोक्सा जनजाति की। आगे बढ़ते हैं। जनसंख्या की दृष्टि से कुमाऊं क्षेत्र का सबसे बड़ा जनजातीय समुदाय है। तो जो आपका सबसे बड़ा जनजातीय समुदाय है कुमाऊं में वो है आपका थारू। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दिवाली के अवसर पर दीप महोत्सव मनाया जाता है। तो ये मनाया जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी चंपावत में। आगे बढ़ते हैं। आखिरी क्वेश्चन है आपका आज का, झूला घाट किस जनपद में स्थित है? तो जो झूला घाट स्थित है वो है आपका पिथौरागढ़ में। ठीक है, तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर दीजिए और ऐसी ही वीडियो के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ। Okay, thank you.